ओम शांति ओम शांति अज 20 अगस्त 2023 दिन रवीवार की अव्यक्त मुरली आईए अब सुद्धे हैं मीठे मीठे बाप्तादा के मधूर महावाक्यों को बाप्तादा की विशेश पसंदगी और ज्यान का फाउंडेशन पवित्रता अज प्यार के सागर बाप्तादा अपने प्यार के स्वरूप बच्चों से मिलने आए हैं सभी बच्चों के अंदर बाप का प्यार समाया हुआ है प्यार सभी बच्चों को दूर से समीप ले आता है भगतात्मा थे तो बाप से कितना दूर थे इसलिए चारो और ढूंडते रहते थे और अभी इतना समीप हो जो हर एक बच्चा निश्चय और फलक से कहते हैं कि मेरा बाबा मेरे साथ है साथ है या ढूंडना पड़ता है इस तरफ है उस तरफ है तो कितना समीप हो गया कोई भी पूचे परमात्मा कहा है तो क्या कहेंगे मेरे साथ है फलक से कहेंगे कि अब तो बाप भी मेरे बिना रह नहीं सकता तो इतने समीप साथी बन गए हो आप भी एक सेकंड भी बाप के बिना नहीं रह सकते हो लेकिन जब माया आती है तब कौन साथ होता है उस समय बाप अगर साथ है तो माया आ सकती है क्या लेकिन ना चाहते भी बीच बीच में बच्चे बाप से आँख मिचोनी का खेल कर देते हैं बाप दादा बच्चों का यह खेल भी देखते रहते हैं कि बच्चे एक तरफ कह रहे हैं मेरा बाबा मेरा बाबा और दूसरे तरफ किनारा भी कर लेते हैं अगर अभी यहां ऐसे किनारा करेंगे तो आपको देख नहीं सकेंगे न तो आप भी माया की तरफ ऐसे कर लेते हो बाप को देखने की द्रश्टी बंद हो जाती है और माया को देखने की द्रश्टी खुल जाती है तो आँख मिचोनी खेल कभी-कभी खेलते हो बाप फिर भी बच्चों के उपर रहम दिल बन माया से किसी भी ढंग से किनारा करा लेता है वो बेहोश करती है और बाप होश मिलाता है कि तुम मेरे हो बंद आँख याद के जादू से खोल देते हैं बाप दादा पूछते हैं कि सभी का प्यार कितने परसंट में है तो सभी कहते सो परसंट से भी ज्यादा है लाख है, हजार है, सो है, वो हाथ उठाओ, कोई ने नहीं उठाया, अच्छा, सभी पक्के हैं, बाप दादा फिर दूसरा क्वेश्चिन करेंगे, फिर नहीं बदलना, अच्छा, ये तो बहुत खुश खबरी सुनाई, कि पदम गुना प्यार है, अभी बाप पूछते हैं, कि प्यार का सबूत क्या होता है, समान बनना, तो समान बने हो, नहीं, फिर पदम गुना से तो कम हो गया, आप सभी कहेंगे, कि अभी संपूर्ण बनने में थोड़ा सा टाइम पड़ा है, इसलिए हो जाएंगे ऐसे, लेकिन अगर प्यार वाला कहता है, कि तुम प्यार के पीछे जान कुर्बान कर लो, तो वो जान देने के लिए भी तैयार होते हैं, बाप दादा जान तो लेते नहीं है, क्योंकि जान से तो सेवा करनी है, लेकिन एक बात पर बाप दादा को थोड़े समय के लिए आश्चरे करना पड़ता है, आश्चरे करना नहीं चाहिए, वो तो आपको भी कहते हैं, लेकिन बाप दादा को आश्चरे करना पड़ता है, पाट बजाते हैं, जान कुर्बान छोड़ो लेकिन प्यार की निशानी है, नियोच्छावर होना, जो कहे वो करना, तो बाप सिर्फ एक बात में नियोच्छावर होना देखना चाहते हैं, लेकिन प्रतिग्या करने के बाद भी करते रहते हैं, वो क्या, हर एक स्विम समझते हैं कि मेरा बार बार बाप से किनारा होने का मूल संसकार या मूल कमजोरी क्या है, हर एक अपनी मूल कमजोरी को जानते हो न, तो वो कमजोरी जानते हुए भी नियोच्छावर क्यों नही करते हो 63 जन्म की साथ ही है इसलिए उससे प्यार है प्यार का अर्थ ही है जो प्यार वाला पसंद करे वो करना अगर मानो प्यार करने वाला एक बात कहता है और वो दूसरा कुछ करते हैं तो क्या हो जाता है प्यार होता है या जगड़ा होता है उस समय प्यार कहेंगे कि अच्छी तरह से लाठी उठा कर एक दो को लगाएंगे तो बाप को क्या पसंद है? बाप दादा कहते हैं कि समान बनने में तो कई बाते हैं ब्रह्मा बाप की विशेशताएं देखो और ब्रह्मा बाप समान ही बनना है तो कितनी बड़ी लिस्ट है? उसके लिए भी बाप दादा कहते हैं चलो कोई बात नहीं एक दो बात कम है तो भी हर्जा नहीं लेकिन जो मूल फाउंडेशन है जो ब्रह्मा बाप वाज्ञान का आधार है वो क्या है? ब्रह्मा बाबा शिव बाप की विशेश पसंदगी क्या है? पवित्रता, अंतरमुकता, निश्चय बुद्धी, सच्चाई सफाई वास्तव में फाउंडेशन है पवित्रता लेकिन पवित्रता की परिभाशा बहुत गोहे है पवित्रता जहां होगी वहाँ निश्चय, सच्चाई सफाई ये सब आ जाता है लेकिन बाप दादा देखते हैं कि पवित्रता की गुहे भाषा पवित्रता का गुहे रहस्य अभी बुद्धी में पूरा सपश्ट नहीं है व्यर्थ संकल्प चलना या चलना अपने अंदर भी चलता है और दूसरों को भी चलने के निमित बनते हैं तो व्यर्थ संकल्प क्या ये पवित्रता है? तो फिर संकल्प की पवित्रता का रहस्य सभी को प्रेक्टिकल में लाना चाहिए न? वैसे देखा जाए तो पाँचों ही विकार चाहे काम हो चाहे मोह हो सबसे नंबर वन है काम और लास्ट में है मोह लेकिन कोई भी विकार जब आता है तो पहले संकल्प में आता है व्यर्थ संकल्प क्रोध भी पैदा करता है तो काम अर्थात व्यर्थ द्रश्टी किसी आत्मा के प्रती अगर व्यर्थ द्रश्टी भी जाती है तो उस समय पवित्रता नहीं माने जाएगी तो यह व्यर्थ संकल्प बाप के प्यार के पीछे नियोचावर क्यों नहीं करते कर सकते हो हान जी हान जी करना कहना बहुत सहज है लेकिन बाप दादा के पास तो सबका चाट रहता है न अभी तक पाँच ही विकारों के विर्थ संकल्प मेज्योरिटी के चलते हैं फिर चाहे कोई भी विकार हो ये क्यों ये क्या ऐसा होना नहीं चाहिए ऐसा होना चाहिए या कॉमन बात बाप दादा सुनाते हैं कि ज्यानी आतमाओं में या तो अपने गुड का अपनी विशेष्टा का अभिवान आता है या तो जितना आगे बढ़ते हैं उतना अपनी किसी भी बात में कमी को देख करके कमी अपने पुर्शार्थ की नहीं लेकिन नाम में मान में शान में पूछने में आगे आने में सेंटर इंचार्ज बनाने में सेवा में विशेष पार्ट देने में ये कमी ये वियर्थ संकल्प भी विशेष ग्यानी आतमाओं के लिए बहुत नुकसान करता है और आज कल ये दो ही विशेश स्वियर्थ संकल्प का आदार है तो आप जब सेवा पर जाओ तो एक दिन की दिन चर्या नोट करना और चेक करना कि एक दिन में इन दोनों में से चाहे अभिमान या दूसरे शब्दों में कहो अपमान मेरे को कम क्यों मेरा भी ये पद होना चाहिए मेरे को भी आगे करना चाहिए तो ये अपमान समझते हो न तो ये दो बातें अभिमान और अपमान यही दो आजकल वियर्थ संकल्प का कारण है इन दोनों को अगर नियोचावर कर दिया तो बाप समान बनना कोई मुश्किल नहीं है तो क्या नियोचावर करने की शक्ती है अचा कितने समय में अभी आज नवंबर है न नया साल आएगा तो दो मास हो जाएंगे न नये साल में वैसे भी नया खाता रखा जाता है तो हर एक चाहे टीचर चाहे विद्ध्यारती है चाहे महारती है, चाहे प्यादा है ऐसे नहीं कि ये तो महारतीयों के लिए है हम तो हैं ही छोटे राज्य भागय लेने के टाइम तो कोई नहीं कहेगा कि मैं छोटा हूँ उस समय तो कहेंगे कि सेकिंड नारायन मुझे ही बना दू तो हर एक को सिर्फ दो शब्द अपना समाचार देना है और उस पोस्ट के उपर विशेश ये लिखना अवस्था का पोता मेल तो वो पोस्ट अलग हो जाएगी और अंदर लिखना कि व्यर्थ संकल्प किस परसंटेज में नियुचावर हुए पचास परसंट या सो परसंट नियुचावर हुए बस एक लाइन लिखना लंबा चोड़ा नहीं लिखना जो लंबा चोड़ा लिखेंगे उसको पहले ही फाड़ देंगे तो तैयार हो, जोर से बोलो, हाँ जी या ना जी, जो समझते हैं कि इसमें हिम्मत चाहिए, टाइम भी चाहिए, तो अभी से हाथ उठा लो, तो आपको पहले से ही चुटती है, कोई है या पीछे लिखेंगे, पुर्शार्थ तो बहुत किया, लेकिन हुआ नहीं, ऐसे तो न ही लिखेंगे, पक्के हैं, अच्छा, बाप दादाने देखा कि प्यार मधुबन तक तो ले आता है, لेकिन इसी प्यार से पहुचना कहा है, बाप समान बनना है न, तो जैसे मधुबन में भागते, भागते आते हो, न, मेरा नाम जरूर लिखो, मेरा नाम जरूर लिखो, और नहीं लिखते तो टीचर को थोड़ी आँख भी दिखा देते हो। तो जैसे मधुबन के लिए प्यार में भागते हो। आते हो ऐसे ही पुर्शार्थ करो कि मेरा नाम बाप समान बनने में पहले हो। तो ये पवित्रता का फाउंडेशन पक्का हो। ब्रह्मा बाप ने पवित्रता के कारण एक नवीनता के कारण गालियां भी खाई। तो पवित्रता फाउंडेशन है और फाउंडेशन का ब्रह्मचर्यवरत धारण करना ये तो एक कौमन बात है। लेकिन अभी आगे बढ़े हो तो बचपन की स्टेज नहीं है। अभी तो वानप्रस्तस्ति में जाना है। मैं ब्रह्मचारी तो रहता हूँ। पवित्रता तो है ही सिर्फ इसमें खुश नहीं हो जाओ। वैसे तो अभी द्रश्टी व्रती में पवित्रता को और भी अंडरलाइन करो। लेकिन मूल फाउंडेशन है अपने संकल्प को शुद्ध बनाओ। ज्यान स्वरूप बनाओ, शक्ती स्वरूप बनाओ। संकल्प में कमजोरी बहुत है। क्या करें, कर नहीं सकते हैं, पता नहीं क्या हो गया। क्या ये पवित्रता की शक्ती है। पवित्र आत्मा कहेगी क्या करें, हो गया, हो जाता है, चाहते तो नहीं है, लेकिन ये कौन सी आत्मा है। पवित्र आत्मा बोलती है कि कमजोर आत्मा बोलती है। त्रिकाल दर्शी आतमाए हो, जब क्यों क्या कहते हो, तो बाप दादा कहते हैं, इनों को जिग्यासु के आगे ले जाओ, उनको चित्र समझाते हैं, कि 84 जन्मों को हम जानते हैं, समझाते हो 84 जन्म और करते हो, अभी क्या और क्यों, जब जानते हो तो जानने वाला क्या क्य करेगा वो जानता है कि ये इसलिए होता है क्या का जवाब स्विम ही बुद्धी में आएगा कि माया के प्रभाव के परवश है चाहे महारती हो चाहे प्यादा हो अगर महारती से भी गलती होती है तो उस समय वो महारती नहीं है परवश है तो परवश वाला कहां भी लहर में लहरा जाता है, लेकिन आप उस रूप में देखते हो कि ये महारती होकर कर रहा है, उस समय महारती नहीं, परवश है, समझा, नए साल में क्या करना है, व्यर्त केस मापती का नया खाता, ठीक है, पक्का, कि कोई न कोई कारण बताएंगे, अगर कारण होगा, तो कोई नया प् कारण नहीं, निवारण, समस्या स्वरूप नहीं, समाधान स्वरूप, अभी प्रकरती भी ठक गई है, प्रकरती की भी ताकत सारी खत्म हो गई है, तो प्रकरती भी आप प्रकरती पती आत्माओं को अरजी कर रही है, कि अभी जल्दी करो, अभी देर नहीं करो, अच्छा बाप दादा को भी तन को चलाना पड़ता है चले नहीं चले लेकिन चलाना तो पड़ता है क्योंकि बाप का बच्चों से प्यार है तो इतने प्यार वाली आत्माएं आवें और बाप रुह रिहान नहीं करे तो कैसे होगा तो जबर्दस्ती भी चलाना ही पड़ता है अच्छा, सभी खुश है बाप मिला संतुष्ट है ना चारों और के पदम गुणा प्रेम स्वरूप आत्माओं को सदा स्व्यम को निर्विकल्प बनाने वाले विशेश आत्माओं को सदा बाप और निर्विखन सेवा के लगन में मगन रहने वाले आत्माओं को सदा बाप के स्नेह में निचावर होने वाले सभी आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार, गुट मॉर्निंग और नमस्ते अच्छा, सब खुश, कोई नाराज तो नहीं हुआ, मैं नहीं मिला राज को जानने वाले कभी नाराज नहीं होते दादियों से देखो, आप आदी रतनों में सभी का प्यार के साथ सथ शुद्ध मोह बढ़ता जाता है सभी देखते हैं कि आदी रतन ठीक हैं, तो सब ठीक है तो आप लोगों में सब का शुद्ध मोह बढ़ गया है बाप दादा इन दोनों, चंद्रमणी दादी और रतन मोहिनी दादी के उपर भी खुश है ज्यान सरोवर की जिम्मेवारी संभाली है जिम्मेवारी तो क्या? खेल है भारीपन है क्या? खेल हलका होता है ना तो जिम्मेवारी क्या है? खेल है तो बाप दादा खुश हैं कि समय पर सहयोगी बने हैं और आदी से सहयोगी रहे हैं आदी से हाजी करने वाले हैं यही साकार बाप का आप सब को विशेश वर्दान हैं ब्रह्मा बाबा को ना शब्द कभी अच्छा नहीं लगता ये तो मालूम है अनुभवी हैं इशू बजाया है और आपकी अर्थात दाधी की तो विशेश सहयोगी हैं कोई भी बात में सुनने सुनाने वाली बहुत अच्छी है क्योंकि गंभीर रहती है ये गंभीरता का गुण बहुत आगे बढ़ाता है कोई भी बात बोल दी न समझो अच्छा किया और बोल दिया तो जमा हो गया और जो गंभीर होता है उसका फुल जमा होता है कहते हैं न देखो जगदंबा गंभीर रही चाहे सेवा स्थूल में आप लोगों से कम की आप लोग ज्यादा कर रहे हो लेकिन ये गंभीरता के गुण ने फुल खाता जमा किया है कट नहीं हुआ है कई करते बह बात हुई तो पूरा कट हो जाता है या थोड़ी बात भी हुई तो पौना कट हो जाता है ऐसे ही अपना वर्नन किया तो आधा कट हो जाता है बाकी बचा क्या तो जब जग दंबा की विशेषता जमा का खाता ज्यादा है गंभीरता की देवी है ऐसे और सभी को गंभीर होना चाहिए चाहे मधुबन में रहते हैं चाहे सेवा केंदर में रहते हैं लेकिन बाप दादा सभी को कहते हैं कि गंभीरता से अपनी माक्स इकठी करो वर्णन करने से खत्म हो जाती है चाहे अच्छा वर्णन करते हो चाहे बुरा अच्छा अपना अभिमान और बुरा किसी का अपमान कराता है तो हर एक गंभीरता की देवी और गंभीरता का देवता दिखाई दे अभी गंभीरता की बहुत बहुत आवशकता है अभी बोलने क कि आदत बहुत हो गई है क्योंकि भाशन करते हैं ना तो जो भी आएगा वो बोल देंगे लेकिन प्रभाव जितना गंभीरता का पढ़ता है इतना वाणी का नहीं पढ़ता अच्छा वर्दान रुहानी गुलाब बन चारों और रुहानियत की खुश्बू फैलाने वाले आकर्शन मूर्त भव अब बाप दादा के वर्दान को विस्तार में समझें सदा स्मृती रहे कि हम भगवान के बगीचे के रुहानी गुलाब हैं रुहानी गुलाब अर्थात कभी भी रुहानियत से दूर होने वाले नहीं जैसे फूलों में खुश्बू समाई हुई होती है ऐसे आप सब में रुहानियत की खुश्बू ऐसी समाई हुई हो जो ओटोमेटिक चारों और फैलती रहे और सब को अपनी और अकरशित करती रहे अभी आप ऐसे खुश्बू दार वा अकरशन मूर्त बनते हो तब आपके यादगार मंदिर में भी अगरबत्ती आदी से खुश्बू करते हैं स्लोगन परोपकारी वह है जो स्वपरिवर्तन से विश्व परिवर्तन करने के निमित बनते हैं परोपकारी वह हैं जो स्वपरिवर्तन से विश्व परिवर्तन करने के निमित बनते हैं ओम शन्ति सुचना आज मास का तीसरा रवीवार है साएं साड़े छे से साड़े साथ बजे तक विशेश योग अभ्यास में अनुभव करें कि बाप दादा के मस्तक से शक्ति शाली किरने निकल कर मेरी ब्रुकुटी पर आ रही हैं और वही किरने मेरे द्वारा अपने निजी संसकारों का परिवर्तन करते हुए संसार परिवर्तन का कार्य कर रही हैं ओम शन्ति ओम शन्ति